तो सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से ही शुरू करते हैं कि कौन सा पेन चाहिए आपको। बॉल पॉइंट पेन चाहिए, ब्लू चाहिए, ब्लैक चाहिए? बेटा कोई सा भी पेन चाहिए हो, आपको पेन ले जाना अपने घर से अलाउड नहीं है। जी हाँ, आपको बेटा एग्जामिनेशन हॉल में पेन अलग से दिया जाएगा एनटीए की तरफ से। आप अपने पास रख सकते हैं पेन, बट वो ले लिया जाएगा। पेपर में पेन जो है वो आपको आपका एग्जामिनर, एग्जामिनर ही देगा। ठीक है बेटा, चलिए आप एग्जामिनेशन हॉल में एंटर कर गए हैं और आपके पास जो है आपके हाथ में omr sheet है। अब देखते हैं इसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं। सबसे पहला आपका रोल नंबर। तो बेटा रोल नंबर कहाँ मिलेगा? रोल नंबर आपको मिलेगा आपके एडमिट कार्ड पे। ठीक है, एडमिट कार्ड पे आपका रोल नंबर आपको दे दिया है, जो कि आपको अभी एक दो दिन में आने वाले हैं। तो उसमें बेटा आपको 10 डिजिट्स का रोल नंबर है जो आपको यहाँ पे फिल करना है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसको जूम करती हूँ, मेरा कुछ भी है ना 2 3 6 5 8 9 ऐसे ऐसे करके कुछ भी है। तो अगर सपोज मैंने यहाँ पे 2 लिखा है तो इसके नीचे मुझे 2 वाला ही बबल जो है वो फिल करना है। ध्यान रहे कि बबलिंग इस तरह से करो कि ये इसके बाहर ना जाए, तो बेटर होगा कि आप इसको इस तरीके से फिल करिए, बाहर से अंदर की तरफ को आइए, करेक्ट है, और फिल करिए। अगर इसमें कोई गलती हो जाती है, वैसे होनी नहीं चाहिए, हो जाती है, तुरंत अपने एग्जामिनर से जाके मिलो और उसको बता दो। खुद से कोई एक्सपेरिमेंट तुमने नहीं करने हैं कि मैं, मेरे से ये गलती हो गई है तो मैं खुद ही इसको क्रॉस लगा के दूसरा फिल कर देता हूँ। Don't, don't you do that, because तुम्हारा रोल नंबर तुम्हारा रिजल्ट देगा, याद रखना। उतना ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपका टेस्ट बुकलेट नंबर। बेटा टेस्ट बुकलेट नंबर जो है ये आपको बेटा जो भी आपको पेपर मिलेगा ना उसी को टेस्ट बुकलेट उन्होंने कहा है, जिसमें से कि आपके 200 क्वेश्चंस होंगे, तो वो भी आपको यहाँ पे फिल कर देना है, कुछ भी लिख दो, है ना, राइट, तो आपको वहीं पे फिल कर देना है। देन उसके बाद में बेटा टेस्ट बुकलेट कोड, सपोज यहाँ पे ए लिखा हुआ है, अब इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया है कि देखिए बेटा ये जो आपको टेस्ट बुकलेट का कोड होगा ना, ये आपके आंसर शीट में जो दिया हुआ है आपके क्वेश्चन पेपर में भी यही होना चाहिए। तो अगर ये दोनों मैच कर रहे हैं तो बहुत बढ़िया, अगर ये नहीं मैच कर रहा है आप एकदम से उठेंगे और अपने एग्जामिनर से मिलेंगे उसी वक्त, ठीक है। तो make sure that code printed on omr sheet is same as the test booklet code. किसी को ए मिला होगा, किसी को बी मिला होगा, किसी को सी एंड सो ऑन, जो, जो भी उन्होंने कोड रखे हैं, ठीक है। उसके नीचे बेटा आते हैं हम लोग, तो यहाँ पे लिखा है declaration by the candidate, signature with time in running hand. For example अगर मैं साइन कर रही हूँ, अगर सपोज मेरे ये, ये साइन है तो उसके नीचे मैं डेट डालूंगी, ठीक है। सपोज मैंने ये साइन किए एंड देन मैंने उसके नीचे डेट डाली, whatever the date is, fine, ठीक है। रनिंग हैंड में करने आपने अपना नाम नहीं लिखने लग जाना है, नाम जो है अपना अपने यहाँ पे लिखना है। सपोज मेरा नाम ये है, ये भी रनिंग हैंड में लिखना है, इसमें भी कैपिटल लिखने में कोई जरूरत नहीं है इसकी, ठीक है। देन इस तरफ आते हैं बेटा हमारे पास, यहाँ पे है हमारा mother's name and father names, running hand only.
रनिंग हैंड का मतलब है फॉर एग्जाम्पल जो भी आपके मम्मी पापा का नाम है, है ना, जो भी आपके मम्मी पापा का नाम है आपने यहाँ पे लिख दिया, है ना, पापा का नाम यहाँ पे लिख दिया, मम्मा का नाम यहाँ पे लिख दिया, and you are done. Running hand only, block letters में लिखने की कोई जरूरत नहीं है। यहाँ पे आपका लेफ्ट हैंड थंब इंप्रेशन आएगा, खुद से नहीं लगाने लग जाना है, <laughs> वेट कर लेना, आपको देंगे वो, है ना, थंब पैड वो देंगे, स्टैम्प पैड, ठीक है। और ये आपकी जगह नहीं है, कृपया यहाँ पे साइन ना कीजिए, कृपया यहाँ पे साइन ना करें, बिकॉज आप लोग घर भी आते हो कई लोग, बेटा ये इन्विजिलेटर के लिए जगह दी है, ये उनको साइन करने देना, ठीक है बेटा। अच्छा, देन उसके बाद में बेटा आप आ जाएंगे यहाँ पे अपने तीनों सेक्शंस पे, फिजिक्स पे, केमिस्ट्री पे एंड बायोलॉजी पे। जो जो क्वेश्चन किया होगा मैंने उस पर भी video डाली है, अभी अब नहीं है तो आप चेक कर लेना, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी कि कौन कौन से जो आपके, अ, क्वेश्चंस हैं, कैसे कैसे उसको फिल करना है और कैसे कैसे, जैसे बायोलॉजी को कब फिल करना है, केमिस्ट्री को कब फिल करना है, फिजिक्स को कब फिल करना है, ये भी बहुत ज़रूरी पार्ट है, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है बच्चा। तो आपके उसके नॉलेज के लिए मैंने आपको एक राइट डाउन कर दिया है इसको कि क्या क्या आपके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी पेपर में। रोल नंबर चेक, ठीक है ना, लिखा फिल कर दिया। टेस्ट बुकलेट नंबर लिखा फिल कर दिया। टेस्ट बुकलेट कोड लिखा होगा वहां पे, आपको खाली मैच करना है अपने क्वेश्चन पेपर से, ठीक है। सिग्नेचर रनिंग हैंड, यहाँ पे नाम भी लिखना होगा रनिंग हैंड में, फिर पापा का नाम, मम्मी का नाम रनिंग हैंड में, लेफ्ट हैंड थंब इंप्रेशन वो देंगे आपको स्टैम्प पैड, ठीक है। देन फिर आप अपने क्वेश्चन सॉल्व करोगे। सेक्शन बी जो है वो नीचे दिया होगा, सेक्शन ए जो है वो ऊपर दिया होगा, ठीक है बेटा, डन। हाँ, तो ये आपने बेटा ये एनटीए के ही मैंने डाउनलोड किए हैं, मैं आपको शेयर कर दूंगी कि क्या करना है। एक से ज़्यादा बबल को जो आपने क्रॉस, अ, नहीं करना है। अपनी OMR sheet पे, अपनी OMR sheet पे आपने कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं लिखनी है। ध्यान रहे आपके OMR sheet को एक मशीन रीड करती है, कोई भी मैनुअली चेक नहीं करता है, तो इसलिए आप उसमें कोई भी कुछ भी जैसी चीज़ें ना, I love my mom, I love my India, है ना, जय भारत, जय माता दी, जय हिंद, ऐसा कुछ नहीं आपने लिखना है। आपके भगवान आपके साथ हैं, मान के चलो इस बात को, ठीक है। लिख के वो यहाँ प्रकट नहीं हो जाएंगे, ठीक है। Don't do that, it might lead you to the rejection for your OMR sheet, ठीक है। आपको OMR sheet उससे रिजेक्ट हो सकती है, please don't do that, fine, ठीक है। तो बच्चा ये है, आपको जो है वो प्रॉपर बबलिंग करनी है, एक लाइन में एक ही बबल होना चाहिए, राइट, एक से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, ठीक है। और बबलिंग आपको इस तरीके से करनी है, इस तरीके से बबलिंग आपको नहीं करनी है, आधी अधूरी। सबसे इंपॉर्टेंट चीज बेटा, आपको इसके, ये देखा रनिंग हैंड के भी आप देख सकते हो बेटा, सैंपल्स है हमारे पास, ये रनिंग हैंड, इसको कहते हैं रनिंग हैंड, मैंने आपको लिख के बता दिया।
एंड देन आपको बेटा आपकी OMR की वहां पे दो कॉपीज जो है वो दिख रही होंगी, एक आपकी ऊपर रखी होगी आई थिंक जो रेड कलर की, नीचे एक और कलर की रखी होगी, शायद बीच में कार्बन कॉपी होगी। तो ध्यान रहे आपने उन दो OMR कॉपीज को एक दूसरे से अलग नहीं करना है। क्यों? एक उनकी जो है वो ऑफिशियल कॉपी होती है और ओरिजिनल कॉपी होती है, एक जो है वो मशीन में चेकिंग के लिए जाती है, एक एनटीए अपने पास रेफरेंस के लिए रखता है। ये भी मत सोचना कि वो कॉपी तुमको दी जाएगी, वो दोनों के दोनों कॉपी एग्जामिनर आपसे ले लेगा, ठीक है। फ्यूचर में कोई रिवैल्यूएशन होती है, आप दोबारा चेकिंग के लिए बोलते हो, एनी रेफरेंस के लिए एनटीए उसको अपने पास में रखती है। तो ध्यान रहे दो कॉपीज हैं वहां पे, अलग नहीं करना है, वरना जो बबल आप फिल कर रहे होगे उसके नीचे जो वाले पे बबल कुछ और ही फिल हो जाएगा, तो उसको तुमने नहीं छेड़ना है, जैसे भरा वैसे ही एग्जामिनर को दे दिया, ठीक है बच्चे। तो ये आपकी सैंपल कॉपीज हैं, ये सारा पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप पे जो है वो शेयर कर दूंगी बेटा। And all the very best. Please take the utmost care in filling your omr sheet. Your omr sheet will decide your results. Be very, very careful. Okay? All the very best, beta.